अब आप सोचो कि पेशेंट क्या सोच रहा होगा कि बारी बारी से सब कोई मेरा उंगली डालेगा। हेलो, मैं हूं Vikash Kumar Singh, student of third year BAMS, मतलब bachelor of Ayurveda medicine and surgery, और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel the Ayurveda vlog. आज मैं इस वीडियो में मैं खुद का एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूं जो कि BAMS कॉलेज में मेरे साथ हुआ। जब शुरू शुरू में एडमिशन हो जाता है कॉलेज में और जब कॉलेज जा रहे होते हैं तो सबसे पहला एक टेंशन हमेशा लगा रहता है कहीं रैगिंग ना हो जाए। तो ये मेरे ही मन में नहीं, ये सबके मन में होता है कि कहीं रैगिंग ना हो जाए। और जब मैं कॉलेज में गया और अभी तक रैगिंग के नाम पे कुछ भी नहीं हुआ, मतलब जीरो रैगिंग। और दूसरे कॉलेज का तो नहीं पता, बट हमारे कॉलेज में रैगिंग नहीं होता है। तो फाइनली इस चीज से तो मैं बच गया। जब आप फर्स्ट ईयर में जाओगे तो आपको संस्कृत में सबसे पहले आपको सिखाया जाएगा क ख ग घ अंग च छ ज झ य। अबे ये क्या सिखाना शुरू कर दिया, ऐसा आप बोलोगे, बट ये एक फॉर्मेलिटी है, ये सिखाया जाना ही चाहिए सबको, उनको क्या जिनको आता ना हो। तो शुरू शुरू में जब डाइजेशन हो रहा होता है डेड बॉडी का, तो उस समय में आपको बहुत मजा आएगा, बहुत ज्यादा मजा आएगा, क्योंकि पहला पहला डॉक्टर डॉक्टर जैसा फील होगा। फिर बाद में आप बोर हो जाओगे, यहाँ डाइजेशन हो रहा होता है और दूसरी जगह आप चाय पीने चले जाओगे। मैंने भी किया है ये। फर्स्ट ईयर वाले जो है सबसे पहले व्हाइट एप्रॉन लगाकर, स्टेथोस्कोप लगाकर फोटो खींचना कॉमन है। और कुछ लोग तो अलग ही लेवल पे खेल रहे होते हैं, सेल्फी लेके FB, Insta, WhatsApp status, DP सब चेंज कर लेते हैं। पता नहीं कितने बड़े डॉक्टर बन चुके हैं। वो छोड़ो, जब एनाटॉमी लैब में हम लोग गए थे तो ये वाला कांड करके आए थे। इस लड़के को देखो, ये बाकायदा सेल्फी भी ले रहा है। अब लड़कियां भी देख के मुस्कुराए जा रही है। एक लड़की आके मुझसे कहती है पक्का ये तेरा ही काम होगा। खैर ये सब तो कुछ भी नहीं हुआ, इससे ज़्यादा अच्छा कॉमेडी मैं आपको बताता हूँ। एक बार की बात है, जब हम लोग सेकेंड ईयर में थे तो पेशेंट देखने के लिए हम लोगों को लेकर जाया जाता है। उनका क्या तकलीफ है, उनका क्या हिस्ट्री है, ये सब हम लोगों को सिखाया जाता है सेकेंड ईयर में। तो एक बार क्या हुआ, एक पेशेंट आया था, उसको था बवासीर, मतलब पाइल्स। वो बेचारा पेशेंट सिर्फ दिखाने के लिए आया था और लकीली हम लोग कुछ बॉयज वहीं पे थे। अब वो पेशेंट आया, अपना पूरा कहानी बताया कि वो पहले किसी सरकारी hospital में ऑपरेशन करा चुका था, बट ये ऑपरेशन सक्सेसफुल नहीं हुआ, उसको अभी भी प्रॉब्लम है। तो वो बहुत भरोसा करके इस ayurvedic College में आया, सॉरी इस आयुर्वेदिक hospital में आया, क्योंकि ज्यादातर पेशेंट यही करता है, क्योंकि ज्यादातर पेशेंट आयुर्वेद में तभी आता है जब बाहर में सक्सेसफुल नहीं होता है, तब जाके हमारे कॉलेज में या हमारे hospital में आता है। तो जाहिर सी बात है उसको था पाइल्स, मतलब बवासीर। तो सर ने बोला कि आप पैंट खोलिए और लेट जाइए, और हम लोग चार पांच बॉयज उधर ही थे। तो बेचारा पेशेंट शर्मा रहा था हम लोगों को देखकर। सोचो अगर लड़कियां होती तो क्या होता। तो जैसे तैसे वो बेचारा पैंट खोला <laughs> अपना और वो लेट गया। फिर उसके बाद सर ने उंगली डाला उनकी गांड में।
ग्लव्स लगाकर, ऐसा नहीं कि डाल दिया, पहले ग्लव्स लगाया फिर डाला। तो सर चेक कर लेने के बाद हम लोगों को बोलते हैं कि तुम लोग भी डाल कर देखो। अब आप सोचो कि पेशेंट क्या सोच रहा होगा कि बारी बारी से सब कोई मेरे घर में उंगली डालेगा। <laughs> तो सर ने तो पहले उनकी उंगली डालकर चेक किया, फिर उसके बाद हम लोगों को बोला, तो हम लोग में से तो कोई तैयार हुआ नहीं। फिर उसके बाद एक लड़का तैयार हो गया, नाम नहीं बोलूंगा उसका। फिर वो ग्लव्स पहना, जालोकन जेली लगाया और उसके बाद वो भी चेक हो जाने के बाद पेशेंट का सर बोलते हैं आप कल एक बार फिर से आइए। और बेचारा पेशेंट क्या सोच रहा होगा, वो सिर्फ उंगली करवाने आया था, वो सब तो ठीक है, बेचारा घर में जाकर क्या बोलेगा अपनी बीवी को कि आज मैं गया था सिर्फ उंगली करवाने। <laughs> और उसकी बीवी क्या सोच रही होगी कि आज मेरा पति गया था उंगली करवाने। <laughs> ये सब होने के बाद जो मेरा फ्रेंड उंगली किया था वो बेचारा लास्ट में खाना नहीं खा पा रहा है। अच्छे से साबुन से हाथ धोया, सैनिटाइज किया हाथ को, फिर भी रोटी छूने से पहले दस बार सोच रहा है कि छूं कि नहीं छूं। और कैंटीन के बाद जब हम लोग क्लास में गए थे तो वहाँ लड़कियों को भी बोला है कि पता है ऐसा ऐसा कांड हुआ है, तो लड़कियां बोलती है अकेले अकेले उंगली डाल लो, हम लोगों को भी बुलाते, हम लोग भी डाल के देखते। तो खैर ये सब था एक दो किस्सा हमारे कॉलेज का। अगर आप और भी जानना चाहते हैं ऐसी funny funny moments हमारे कॉलेज की या BAMS कॉलेज की जो अक्सर जो अक्सर होते रहता है, अगर आपको BAMS के बारे में या आयुर्वेद के बारे में या मेडिकल फील्ड से कोई भी किसी भी चीज़ से रिलेटेड आपको कुछ चीज़ देखना हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, मैं अपने फॉलोअर्स को चैट सपोर्ट हमेशा देता हूँ, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको अच्छा लगा हो, ऐसी ही फनी चीज़ें आपको अगर देखना हो तो आप नीचे कमेंट करिए, ज़्यादा कमेंट आएगा तो मैं फिर से नेक्स्ट पार्ट टू बनाऊंगा इसका। सब्सक्राइब कर लीजिए और देखते रहिए the Ayurveda vlog.